तो हेलो गाइज गुड आफ्टरनून और कैसे हैं आप लोग होप सो आप लोग बढ़िया होंगे मैं अभी बहुत दिनों के बाद आज एक वीडियो बना रहा हूं और अभी आपने आप देख रहे होंगे मैं आया हूं मारती सुजुकी नेक्षा तो यार एक गाड़ी का डिलिवरी लेने आया हूं उस गाड़ी का नाम है जो की बहुत ज्यादा भी ट्रेंडिंग में है मारती सुजुकी का जिसका नाम है फ्रॉंक्स गाड़ी का डिलिवरी लेने आया हूं जिसे कि आपने वीडियो भी देखा होगा तो चलो मैं आपको मि तो इतने सारे लोग शाथ में और बैट हुए दिन बात दिख रहे हो, इतने सारे लोग आया है गाड़ी का के लिए गाड़िया भी रेडी हो रहा है और रही थी बहुत ज्यादा एक्साइटेड लग रहा है कि मैं बैठा हूं फ्रॉंग्स में इसमें मेरे को एक निगेटिव पॉइंट यह लग रहा था कि देखो इसका स्टेरिंग जो है स्टेरिंग में एक साइड में पूरा मतलब पूरा गया थोडव एक दो बटन दिया हुआ रहिक्साई ने हो खालिये और यहाँ पे जो बटन दिया हुआ है इस बटन को अगर यहाँ है प्लेस किया हुआ रहता हूँ तो ज्यादा छलू का एल छला श्के बशीन करता है क्या रोहत सई बात है तुम ठुस ओना फ्रॉं अब गाड़ी बाहर निकलेगा चला के देखेंगे तब पता चलेगा कि चलाने में कैसा मैटर वही करता है और कुछ नहीं हम लोग एक्सिस्रीज में क्या कि लगवार है रहुल यह एक यह डोर वाइजर एक यह हो गया परफ्यूम और एक क्या एक कुछ और था ना और एक 3D म तो 3D मैट अभी यह गंदा दिख रहा है लेकिन इसका अलग से आता है नया वाला वह अला भी लगा कि हम लोग गाड़ी में देखेंगे फिर पता चलेगा कैसा लगता है तो तो गाइस यह रही है वह गाड़ी जो जिसका में डिलिवरी लेने आयो हूं मार्देश जो की न की खूझ का सिगमा मोडल है जैसे कि आप देख सकते हो बाहर में आपका लॉइं एंदर मैं आपको पहले में दिखा देता हूं कि क्या अग्या फीचर से गाले तो यह तो गाइस यह है सिग्मा मोडल में क्या आता है यहां पर फिलाल कुछ भी नहीं है देख सेक्तों डिस् सब बढ़ी है लग रहा है एक थोड़ा सब और करके देखता हूं छुट हो तो इसमें इन्फोमेशन वगएरा को दिया हुआ है यह सब भी बढ़ी है और कि यह पर लाइट वगएरा कुछ भी नहीं दिया हुआ है सिट का जो कौैलिटी है वह लेदर नहीं है लेदर तो एक् से के लिए पढूर ऑलो करने के लिए पिर गाइसा कुछ इन फोमेशनी को 6g और यहां पर जो सपोर्न होता है वह भी नहीं दिया गया हुआ है देख सकते हो आज़यर का है वकि गाड़ी बहुत explains करने के लिए दिया गया हूँ यहßen Jadi तो सिग्मा मोडल से और यह एक्सपेक्ट कर सकते टू यह बैग है इतना सारा कुछ भी दे दिया बहुत ही है तो सबसे अच्छा कि एक अच्छा एक देदिया वह भी आटोमेटिक है देख सकते आटो यह बहुत ही अच्छा चीज जो की है वह देख सकते हो यह ऐसा वलग की दिया हुआ है जैसे कि बेसीक समर्द सुजी का की आता है वह वा कि गेट में अपको वही नॉर्मल सारा चारो से एक लिकिन एक वन डाउन वन अप है यह लॉक अनलोक के लिए दिया गया है पाकि एक पर रियर में मैं आपको दिखा देता हूं तो रियर में देखो यार एक्षार का स्पेस भी सही लग रहा है एसे व्यार्ट नी लिया हुआ है चारजिन का सौकेट दिया हुआ है य tutorial में यह वाला सौकेट है सीट का क्वालिटी यह देख सकते हो आप वाकि देखो इसमें एक्सेसरी लगा हुआ है 3D मैट लगा हुआ है मतलब अलग से लगबाया गया है कंपणी नहीं देती है एक पर मैं पीछे साब को लुक दिखा दे रहा हूँ यह सिग्मा मॉडल का यह देख सकते हो फ्रॉंक्स यहां पर लिखा हुआ है वागी इसका जो लाइटिंग है वह एलीडी है वह यहां तक ही जलता है यह वाला सिर्फ रिफ्लेक्टर का काम करता है वागी स्कीट प्लेट आप देख सकते हो यह रहा है टायर का जो साइज है सिग्मा मॉडल में वो सेम साइज है जो टॉप मॉडल में आता है 16 इंच का देखो 195 60R16 तो सेम चीज आपको देखो यह टॉप मॉडल का फ्रॉंक्स है देख सकते हो इस पर भी सब कुछ वैसी है स्कीट प्लेट बस इसम कुछ डिफरेंस आ जाता है जाटा है गाड़ी में फीचर में डिफरेंस बाकी लुक वगेरा में मेरे को तो को डिफरेंस लग नहीं रहा है बाहर को लॉइच चोड़के और देखो टॉप मॉडल में यह रिक्वेस्ट सेंसर भी दिया हुआ है यह बाकी देखो यह टॉप साढ़े आठ लाग में तो आपको यह आठ लाग असी याप पचासी हजार में अपको अन रोड आ जाता है यह गाड़ी पाट इंडिकेटर आप इसका देख सकते हो साइड में यह पर में दीआ हुआ है वर वी पर मिल जाएगा इसके उपर जो मॉडल आता है वह है डेल्ट उसके उपर जो आता है डेल्टा प्लस फिर से आता है अल्फा तो वह अल्फा मोडल अल्फा सायद टॉप मोडल आता है मार्थी शुजुकी का यह देख सकते हो तो गैस सोरूम में बैठा हुआ हूँ और वेट कर रहा हूँ क्योंकि नंबर प्लेट सायद अभी तक बनके नहीं आया है और है अब ही बोल रहा है दो घंटा टाइम और लगेगा इसलिए बैठ के वेट कर रहे हैं अब नंबर प्लेट आएगा यहां पर गाड़ी में नंब अब द्धिन डिलेए यह बाद ही गाड़ी लो लेकिन यहां के वेट मत करो यार वेट करना ही सबसर बड़ा एक टास्क होता है चलो वेट तो करना ही पड़ेगा आगे है तो अब बताओ कैसा लग रहा है गाड़ी लेकर अच्छा लग रहा है खुसो ना आप बते हैं आप तो दोनों का लुक लगभक लगभक सिमिलर ही है इसका जो लुक आते है वो बैलेनो और ग्राइंट विटारा का मिक्शर करके फ्रॉंग्स का लुक बनाए गया है जो कि काफी खुबसूरत सा लग रहा है देख सकते हो आप करो ताली मारो यार कोई ताली नहीं मार रहा वाई तो देखो यह है खुबसूरत सा कार फ्रॉंक्स सिग्मा मोडल जो की काफी खुबसूरत लग रहा है पहले नो एंड ग्रैंड विटारा का मिक्षर कह सकते हो अब इसको और अंदर से गाड़ी मैं आपको दिखाता हूं थोड़े देर में पहले गाड़ी यहां से बाहर निकल प्रॉड़ी हो रहा है नाइस तो गाड़ी के दिलिवरी फाइनली हम लोगों ने ले लिया है और गाड़ी लेने के पाते हुश सब के चैनल के पुसी तो बहुत एक सबगा फोटो गेर हम लोगे चाली और गाड़ी का मज़ा अब बताऊंगा चलाने के बाद गाड़ी अब हम भाड़ी का अब यह देखा हम लोगों ने निम्बू मंगवाया क्योंकि गाड़ी निकालने से पहले निम्बू अगर चड़ा के पार के जाता तो बहुत सुब माना जाता इसके लिए तो अभी चारो चक्का में लोग निम्बू लगाए लो रोहीत लगा थो निम् सब्सक्राइज तो सब्सक्राइब कर सकते हैं काफी अच्छा होस्पिटालिटी प्रवाइड किया इनों ने तो चलो अच्छा लगा देखके और यह देखो है रेडिसन बुलू और मौसम देखो कितना मस्त हो जुगा बादल भी बहुत ही मस्त लग रहा और यहां से अब गा बधाई हो नया गाड़ी के लिए रोहित बधाई हो गाड़ी के लिए ठीक है चलो वीडियो यहीं पेइंड करते हैं फिर सबको टाटा बोल दो भाई कि अब के कि अब के